तो आज का हमारा सबसे पहला सवाल रहेगा हाल ही में विश्व वन्ने जीव दिवस कब बनाए गया तो इसका सही जवाब है तीन मार्च को इस तरह की ऑप्शन्स भी अगर आप देखें लेकिन डिरेक्ट आंसर को अगर आप अपने माइंड में रखेंगे तो बहुत जादा अच्छा रहता है किसी भी चीज को रिबाइस करने के लिए हाली में किस राज्य सरकार ने पूरे राज्य को अशांत छेत्र घूशित कर दिया है तो इसका सही जवाब रहेगा असाम को हाली में किसने अनारक्षित प्लैटफॉर्म टिकेट के लिए आई आरसी टीसी के और कौन सा देश जलवायू परिवर्दन के प्रती सरवाधिक समवेधन शील बताया गया है तो इसका सही जवाब है पाकिस्तान हाली में विश्व इस्तर पर अरपतियों की आबादी की संख्या के मामले में कौन सदेश शीर्ष पर है तो इसका सही जवाब है तो इसका सही जवाब है अक्षेम विधानी हाली में किस राजसरकार ने पुरानी पेंचन योजना को बाहल करने के लिए एक पैनल का अगठन किया है तो इसका सही जवाब है हिमाचर परदेश हाली में भारत और अमेरिका की 19 वी सैन्य सहयोग की बैठक कहां आयोजित की गई है ये भारत में आयोजित की गई है और इसका सही जवाब है आगरा महिंद्रा ने किसके साथ भागीदारी की है तो इसका सही जवाब है उन्हें हम लोगों के लिए सोंड पदक जीता है हाली में NIC Tech Conclave के तीसरे संसकरण का उधगाटन कहा हुआ है तो इसका सही जवाब है नई दिल्ली में नेक्स्ट आपका जो कोशन रहेगा हाली में विश्व बैंक ने अपने किस भारत किस भारत परमुक को MIGA का उपाध्यक्ष नियुक्त किया है तो इसका सही जवाब है जुनैत कमाल एहमत नेक्स्ट कोशन हम लोगों कर रहेगा हाली में रुटकी वाटर कॉनक्लेव के दूसरे संसकरण का उधगाटन किस ने किया है तो इसका सही जवाब है करजेंदर सिंग शेखावत जी नहीं हाली में भारतिय वायुसेना के पश्टमी कमान के नए कमानिंग इन चीफ कौन बने है तो इसका सही जवाब है श्री कुमार परभाकरन तो ऐसे ही जीकी की करेंट अफेर्स और अपडेट के लिए चैनल के साथ जुड़े रहे है चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और थैंक यू सो मच फो वाचिं दिस वीडियो विल सून मीट इन नेक्स वीडियो थैंक यू सो मच बाई फो नाउ